नमस्कार आप देख रहे हैं कुछ दिन पहले जब बिहार में गादी सेतु के पुर्वी लेन का उधगाटन हो रहा था तो उसमें नितिन गड करी जो केंद्रिय सड़क परिवहन मंत्री हैं वो हाजीपूर आए हुए थे और उन्होंने कहा था कि बिहार की सड़कों को हम अमेरिका जैसी बना देंगे उन्होंने ये बाते कही लेकिन बिहार की जो सड़कों की बदहाली है जो इस्तिती है वो देख के ऐसा लगता नहीं है कि बिहार में अमेरिका जैसी सड़के जो है वो बन पाएंगे एक तस्वीर अब आपको अपने स्क्राइब पर चलाते हैं पहले वो आप सड़क की तस्वीर देखिए उसके बाद इस सड़क के बारे में बताते हैं तो दर्शकों जिस सड़क को आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर वो सड़क मदूबनी जिले का है और द्रोन के मादियम से इस सड़क के तस्वीर शोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रही है आप देख पा रहे हूं कि किस तरीके से गड़ों से भड़ा परा है ये सड़क मदूबनी जिले के कलुआही बासो पट्टी हरलाखी से गुजरने वाली ये रोड है कि सबसे बदहाल हालत मांसी पट्टी से लेकर कलना तक है इस रोड पर सबसे बड़ा गड़ा सौफिट का बताया जा रहा है गड़े वाले एनेच 227 के ड्रोन वीडियो को देखकर ही डर लग रहा है पता नहीं कब वहां कौन गिर जाए गाडिया वहां से आ जा रही है कि मदुबनी से गुजरने वाला इस नैस्तन हाइवे का वीडियो जो देख रहा है वो पूछ रहा है क्या कि रहा कहां पर है बिहार का तो किस जली का है तोप एंगल से लिए गए इस वीडियो में सिर्फ गड़े ही गड़े दिख रहे हैं इतनी गड़े इतनी की गिंती कर मांसी पट्टी से कलना तक करीब 20 किलोमेट तक कुल बिलकुल चलने लाय के नहीं कितनी मजबूरी में लोग इस रोड से गुजरते होंगे इस वीडियो को देखने के बाद आप अंदाज लगा सकते हैं इतना ही नहीं सड़के किनारे बस एक गाउं की स्तिती भी बद से बद के लिए यह एक मातर सड़क है जो बासो पटी हरलाखी प्रखंड को मदबनी जीला मुख्याले से जोड़ती है रास्ते के इस हालत के वज़से रोज सैकड़ो दुरगटना होती है क्या यह सोई ही सरकार किसी बड़े हाथसे के बाद जागेगी 2015 के बाद से इस सड़क बरबाद होती चली गई और इसका रिपेरिंग का काम नहीं हो पाया रिपेरिंग के लिए अब तक तीन बाद टेंडर भी जारी किया गया है लेकिन सभी ठेकदार ने कुछ दूर सड़क बनाने का बाद इस काम को छोड़ दिया ऐसी बात नहीं कि सड़क से सरकारी मुलजिम नहीं गुजड़ते हैं मगर यहां से आने जाने वाले सब भूल जाते हैं मदूबनी जिले के खजोली विदान सभा छेतर में जीतने वाले बीजेपी के बिदायक अरुन संकर प्रसाद का दावा है कि उन्होंने तीन बार अलग-अलग सत्र में इस रोट से जुड़े सवाल को विदान सभा में भी उठाया है लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई है साल 2020 में सड़क नेशनल हाईवेज जैनंगर के तहताई दुरुस्त करने के लिए 23 करोड का टेंडर हुआ ठेकदार ने समय से काम नहीं पूरा किया तो NHI ने हटा दिया मामला कोट में चला गया ठेकदार ने मीडिया से कहा कि विवाग के अफसर भी लटका देते हैं अब नए सीरे से टेंडर निकालने की बात हो रही है मगर इसमें कम से कम तीन महीने का समय लग सकता है इसका मतलब यह हुआ कि इस बड़सात में भी यह सड़क तलाब बन जाएगा वीडियो वारलोने के बाद पत्थ निर्माण मंत्री हरकत में आये है मीडिया के मताविक करवाई की राग अलाप रहे है तो यह सिर्फ मधुबनी चिले की बात नहीं है बिहार में कई ऐसे सड़के हैं कई ऐसे रोड है जो निस्नल हाईवे को जोड़ती है और वहां की जो बदहाली है वहां की जो इस्तिती है वो बद से बत्तर है निस्नल हाईवे को बिहार सरकार काफी चमका देती है क्योंकि उसी से कई जो अधिकारी हैं कहीं जो बड़े नेता हैं नेस्नल हाइवे से गुजरते हैं लेकिन नेस्नल हाइवे को जोड़ने वाला सड़क गाउं के अंदर का सड़क उसी तरह रहता है क्योंकि तो असपस्ट रूप से ये कह सकते हैं कि बिहार सरकार सिर्फ नेस्नल हाइवे को जोड़ने का काम करती है उसे सौंदरी करण का काम करती है गाउं के अंदर की जो बदाली की इस्तिती है उसकी वो किसी भी प्रकार की मरमत नहीं कहती है और इसी बात पर नितिन गडगरी कहते हैं कि बिहार की सडकों को अमेरिका जैसे बना देंगे अगर ये इस्तिती रही तो बिहार की सड़के अमेरिका तो क्या जिस तरीके की जो तस्वीरे आई हैं वैसी की वैसी ही रह जाएगी वराल इस खबर पर आपकी क्या रहा है कॉमेंट शेक्षन में जरूर दीजेगा इस खबर में ता ही जोड़ेर एनबीजी 24 के साथ में बहुत धन्यमाद सभी दर्शकों का